कल हमने आपको बताया था कि कैसे पाम तेल की कीमतों में अब आप और गिरावट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऑलरेडी आधी हो गई है रिसेंट हाई से, बट और यहाँ पर राहत आ सकती है। एफएमसीजी के लिए अच्छी खबर है और एफएमसीजी के लिए और अच्छी खबर भी बन सकती है क्योंकि एक बड़ा मामला जो ग्लोबली एक टेंशन का मामला बढ़ा हुआ है, वहाँ पर कुछ ऐसे संकेत आ रहे हैं जिसकी वजह से एग्री कमोडिटीज में और राहत थोड़ी आपको मिल सकती है। आइए समझते हैं इस डेवलपमेंट को और क्या ऐसा सच में होने वाला है या फिर कुछ और भी हो सकता है। नेहा हमारे साथ हैं तैयार बताने के लिए कि क्या चल रहा है एग्री कमोडिटीज के लिए। नेहा बताइए।
देखिए Deep, as you rightly pointed कि पाम तेल में तो ऑलरेडी पीक से 45-50 परसेंट की करेक्शन आ चुकी है और जो कारण थे वो हमने हमारे दर्शकों को पहले ही बताए थे कि गोइंग फॉरवर्ड यहाँ पर कीमतों में और 20 25 परसेंट तक की करेक्शन आ सकती है। लेकिन एग्री कमोडिटी मार्केट में जो हाल फिलहाल की स्ट्रेंथ थी, एक बार फिर से उस पर ब्रेक लगती हुई दिखी। आपको बता दूं कि मक्का छह महीने के निचले स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चला गया है, गेहूं की कीमतें पांच महीने के निचले स्तर के करीब है और पाम तेल की ही बात कर ले तो अभी भी उसकी कीमतें रिकवरी के बावजूद भी एक साल के निचले स्तर के करीब है। दरअसल नया डेवलपमेंट ये हुआ है कि यूक्रेन से अनाज का एक्सपोर्ट शुरू होने की एक बार फिर से खबरें आने लगी है। दरअसल रशिया ईरान रशिया के जो व्लादिमीर पुतिन साहब हैं वो ईरान पहुंचे और वहां पर अपने टर्किश काउंटर पार्ट से उनकी बातचीत हुई है। खबर ये निकल कर आई है कि संयुक्त राष्ट्र और यूक्रेन समेत ये चारों मिलकर एक डील पर साइन करेंगे जिसमें इस बात पर सहमति बनेगी कि ब्लैक सी के रास्ते जो यूक्रेन का शिपमेंट है उसको छोड़ा जाए, उस उसको यहां पर मंजूरी दी जाए। तो on the face of it अभी रशिया की तरफ से ये तो बयान निकल के आ रहे हैं कि हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उन्होंने कुछ इफ्स एंड बट कंडीशन लगा दी है। लेकिन अभी मोटे तौर पर जो गिरावट आई है एग्री कमोडिटीज में वो इसी खबर के चलते आई है। आपको बता दूं कि युद्ध के चलते यूक्रेन, जो कि अनाज के बहुत बड़े प्रोड्यूसर्स और एक्सपोर्टर्स में से आ जाता है, मक्के का भंडार वहां आठ गुना बढ़ चुका है और गेहूं की बात करें तो चौगुना वृद्धि वहां पर भंडार में आ चुकी क्योंकि वो अपना माल नहीं निकाल पा रहे हैं। अब सोचिए जरा, ये सारी सप्लाईज जब ग्लोबल मार्केट में आएंगी तो जाहिर तौर पर प्रेशर बनेगा और यही हमने देखा है। दूसरी बड़ी खबर यह है कि मिस्र, जो कि दुनिया के सबसे बड़े गेहूं के खरीदारों में से आ जाता है, उन्होंने अपना एक बड़ा जो यहां पर डील थी वो कैंसिल कर दी है। तो उसके चलते भी हमने हाँ नहीं, अभी उन्होंने कैंसिल कर दी है।
तो नहीं चाहिए उनको गेहूं, तो क्या करेंगे फिर?
आ, सर अभी उन...
कुछ और खाएंगे?
<laughs>
नहीं तो गेहूं तो लगेगा ना भाई, गेहूं का मतलब सब्स्टिट्यूट क्या है?
आ, सर एक्चुअली हाल फिलहाल में उन्होंने अलग अलग बायर से खरीदारी की है।
हाँ हाँ, अच्छा, दूसरों से करें।
ये आ, ये यूएस वीट था, तो उनका ये कहना है कि अभी भी प्राइस अच्छे नहीं है।
अच्छा, अरे एक चीज, हाँ, यूएस वीट से याद आया, आशु जी आपको पता है कि नहीं पता, सॉरी है मैं बीच में रोक रहा हूँ।
उन नहीं नहीं कोई बात नहीं सर।
हाँ, हमारे स्कूल के जमाने में सोचिए, आपको याद है अमेरिका से ये दलिया और गेहूं आया करता था
हाँ जी,
सुना इसके बारे में।
और वो स्कूल में बना बना के खिलाया जाता था। सीरियसली,
करेक्ट।
मेरे ख्याल से अब बाकी सब लोग तो एक
तो बाकी तो पता नहीं स्कूल गए हैं कि नहीं, तो इसलिए।
<laughs> मतलब सीधा कॉन्वेंट एजुकेटेड नहीं नहीं, नहीं लेकिन एक्चुअली वो एक वक्त था जब आप सोचिए इंडिया की सिचुएशन ऐसी थी।
ये तो सीधा हाँ। यस सर
और एक्चुअली मैंने स्कूल में देखा है मैंने मैंने देखा है। हम तो सर, सरकारी स्कूल से पढ़े हुए तो हमने देखा कि उस वक्त अमेरिका का इम्पोर्टेड वो गेहूँ आता था उसका दलिया बनाकर लोग रेसिज्म दिया जाता था। सोचिए हिंदुस्तान कहाँ से कहाँ पहुँचा है।
यस सर
सही बात।
वो फ़ूड डेफिशिएंट कंट्री से आज हम फ़ूड एक्सेस और एक्सपोर्टिंग कंट्री है।
एक्सपोर्टिंग।
एक्सपोर्टर है।
ये ये, ये कामयाबी है और मेरी उम्र तो पचास साल है दो कम कर रहा हूँ मतलब बावन। तो मतलब और मैंने देखे होंगे दस बारह साल पंद्रह साल की एज की दस बारह साल की मेरी एज हुई तो चालीस साल में कम से कम हम यहाँ से यहाँ पहुँचे।
हम्म ये बदलाव हुआ है।
जी कुणाल जी कुछ कह रहे कुणाल जी बताइए।
अनिल जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं अनिल जी एक बार और कई बार अनिल जी यूएस से एड में भारत को अनिल जी गेहूँ आया है और उसका कलर भी अलग होता था अनिल जी और वो भी एक जमाना था कि हम एड लेते थे। आज अनिल जी एड देते हैं तो जहाँ पर भी दुनिया में संकट होता है अनिल जी वो देश भारत की ओर देखता है कि कुछ वहाँ से सहायता मिलेगी। तो सहायता और अनुदान लेने की जगह अनिल जी अब आप भारत दे रहा है तो ये अनिल जी हम लोग भाग्यवान हैं कि हम ऐसे समय पर पैदा हुए हैं और इसके लिए अनिल जी विशेष रूप से उन लोगों का धन्यवाद करना चाहिए जो हमसे पहले आए और जिन्होंने वो कष्ट सहे अनिल जी।
हम्म। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली और हमसे ज़्यादा भाग्यवान है हमारी नेक्स्ट जनरेशन वाले। अभी मैं जयपुर गया था ना वो दो हफ़्ते पहले जैन साहब के वहाँ स्पीच देने सी स्टूडेंट्स की नेशनल कॉन्फ्रेंस थी।
हम्म हम्म।
मैं उनको यही बोला था।
कैसा लगा कैसा फीलिंग कैसी थी?
ओ अमेजिंग अमेजिंग मतलब कांट एक्सप्रेस इन वर्ड्स मतलब जो प्यार लोगों का वहाँ पे मतलब गजब ही है। तो वो वो मैं उनको वही बता रहा था।
काफ़ी काफ़ी स्पीड वर्क किया हुआ था हमने सर।
<laughs> अनडाउटेडली मैं उनको यही बता रहा था कि हमारे से नेक्स्ट जनरेशन वो और भी ज़्यादा फॉर्चुनेट है कि वो एकदम सही समय पे आई है। कह रहे हैं हर एक को ये लग सकता है बट फिर भी एनीवे anyway, तो हाँ जी आप बता रहे।
हाँ तो सर मोटे तौर पर यही है कि जो गेहूँ की कीमतों में हमने प्रेशर देखा वो ये क्योंकि मिस्र ने यहाँ पर अमेरिका के ही गेहूँ जो है उसकी डील यहाँ कैंसिल कर दी, ये कहते हुए कि अभी तो कीमतें और नीचे आएँगी, हम सस्ते माल का इंतजार करेंगे। कमोडिटी फंड्स की तरफ से सीएफटीसी की रिपोर्ट में देख रही थी, गेहूँ, मक्का, सोया तेल, मील सब पे उन्होंने बिकवाली की है, अपनी सारी लॉन्ग पोजीशंस बेची है और अमेरिका के खेती वाले इलाकों में मौसम में सुधार देखने को मिला है। तो ये मोटे तौर पर वो बड़े कारण हैं जिनकी वजह से हमने देखा AgriCommodity की कीमतों में जो कि ऑलरेडी मल्टी मंथ लोस पर थी, वहाँ गिरावट दिखी है और अब और गिरावट के आसार हैं।
बिल्कुल, और आप देख भी रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा एक्शन बनते हुए दिखा है एफएमसीजी में। हालाँकि काफ़ी कुछ ऑलरेडी प्राइस इन हो चुका है, बट यहाँ से भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कुछ और गिरावट आ सकती है कमोडिटी के दामों में, स्पेशली AgriCommodities के। शुक्रिया नेहा हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये सारी डिटेल्स इस समय शेयर करने के।